असलाम आलेकॉम आज हम अपनी किचिन में लाएं एंट फालूदा की रैस्पी बहुती सिंपल तरीके से बहुती ईजी है और जैसे सबको फालूदा खाना बहुती ज्यादा पसंद होता है और बहुती ज्यादा यमी और टेस्टी लगता है तो हर किसी का फेबरेट है यहां एक बॉली जूदा के निया, चालynn में आपको काईए नाया, तो जैसे के मैं पानी डाल देंगे, हमके में पानी को च Owl सलेते के फाले पानी के लिए चोड देंगे ताकि तक भीमाय बही मटत है, आज हम आपको बताएंगे कि फालूदा की सिवही कैसे बना दे बहुत ही easy है इसको बनाना तो जैसे मैंने एक कटोरी यहां पर अऱोट लिया है तो एक बॉल लिया है उसमें add कर देंगे यह अऱोट का आटा आप इसको चान लिजी है मैंने इसको चान लिया है इसी कटोरी और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें ताकि इसमें कोई लंस बगेरा ना पड़े तो अच्छे से हम चला लेंगे इसको और तीरे-दीरे करके मिक्स कर लेंगे आराम से यह देखिए परफेक्ट हमारा घुल बन गया है एक कटोरी पानी अट करेंगे यह हमने एक कटोरी पानी लिया है तो यह हमने डिर कटोरी का यूज किया है तो जब हम पकाएंगे इसको तो हमें थोड़ा पानी जादा चाहिए इसके पकाने के लिए यह देखिए हमारा बैट बनके रेडियोट हो गया है इसे वही का देखिए हमने पैंग लिया है और गैस का हमने फ्लेम लो रखा है यह जो आरा रोट का हमने पेष्ट बनाये था इसी में एड़ कर देंगे हम यह देखिए हम इसको मिक्स करते जाएं यह और चलाते जाना है ताकि इसमें कोई लंस होना शुरू हो गया है हम पांच मिन तक और चला लेंगे इसको यह देखिए कितना सॉफ्ट बना है हमारा जो सिवई का पेष्ट है इसमें कोई लंस वगेरा नहीं पड़ा है आप देख सकते हो तो दो मिनिट और हम इसको अच्छे से पका लेंगे बस ध्यान रखना है नहीं तो यह जल जाएका और इसमें लंस वगेरा पड़ जाएगी बस नहीं काम है हमारा यह देख सकते हो आप यह कितने अच्छे से देखिए यह हमारा जो पेष्ट है वो पग गया है यह देखिए सिवई का जो पेष्ट है वो बनके रेडी हो गया है आप देख सकते हो क प्रोसेस नहीं होगी तो चलिए अभी सिवई बना लेती हैं इसकी यह देखे रेडी हो गया है अब क्या करेंगे हमने यह सेव बनाते हैं तो आप मार्केट में इसली मिल जाएगा तो इसको जो पेश्ट है इसमें ट्रांशपर कर देंगे गरम ही गरम करना है आपको छोटे छेट वाला जो साचा है वह हमने एट किया है इसमें, हमने सबसे छोटा वाला साचा चाहिए, सिवई बनाने के लिए बारी सुराख वाला, ये भी हम इसी में ट्रांसपर कर देंगे, जल्दी से बहुत करम हो रहा है, एक ही बार में हैं, पूरा जो मिक्चर है, वो सब, इसी क आप देख सकते हो एपनी अपनी फालुदा की अबहुती है इसको गर्मे बनाना ये देखिए हमारी सिवाई बनके रेडी हो गई है अभी हम इसको चेड़ेंगे ना हात लगाएंगे ना चमच लगाएंगे इसको हम आदि खंडे के लिए फ्रेस में रख देंगे ठंडा होने के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी अगर हम इसको अभी हाथ लगाते हैं तो ये जो सिवई है हमारी वो तूट जाएगी तो कोई मतलब नहीं आदे घंडे तक के लिए हम इसको रेश्ट पर रख देते हैं फ्रीज के अंदर ये आदा घंटा हो चुका है हमारी सि मेहनत को तो आप देख सकते हो ये हमारी सिवई बनके रेडी हो गई है चलिए अब हम फालूदा बना लेते हैं चलिए हम जेली बना लेंगे उसके लिए हमने पैन लिया है उसमें एक लाट हम पानी कर देंगे इसको हम पकने देंगे पानी को ने जेली का पेकेट लिया है इस टॉबरी वाला आपको इसा भी फ्लेवर ले सकते हो, चलिए इसमें एक पैकेट लिखला है, ये भी कट करके हम एड़ कर देंगे इसी में, इन सब चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ये देखिए, ये भी हमारा वॉयल हो गया है, गैस को कर देंगे बन, ये पान इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, आप इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे, फिर आदे गंटी के लिए इसको फिर इसमें रख देंगे, सैट होने के लिए, देखिए हमारी जेली रेडी हो गई है, और अच्छे से सैट हो गई है, आदा गंदा हो चुका है, देख सकते हूं कि यह आप क्यूप से देख सकते हूं माशाला बहुत अच्छी जमी है यह देखे लिए फालुदा बनाने के लिए हमने आदा कीजी दूद लिया है चिल्ड दूद है इसमें एट कर देंगे हम आदा कटोरी यह पीसुई चीनी और अच्छे से मिक्स कर लेंग है चीनी हमारी मिक्स हो गई है चलिए अब हम फालुदा बना लेते हैं बनाने के लिए दो हमने ग्लास लिए है इसको थोड़ा सा रूभजा से सजा लेंगे यह देखिए चारो तरफ हम रूभजा फैला लेंगे अच्छे से अच्छे से आमने ग्लासों का डेकोरेशन कर द कठेले यह देखिह आ इंब हाध देखके अप्शात है इतनी लंडी लंगी बनी है मारी सिवह कि सिफी स्कारढ़ है यह कि अनू आड़ी यह देखिए ईंड़ी च करदेंगी सजखसदों कि यह देखिए आप देख सकते हैं इत्नी परफैक्ट हमारी जेली बनी है ऐसे ही हम जेली एड़ कर देंगे, एक एक चमच हम आइस क्रीम एड़ कर देंगे, वनिला आइस क्रीम है, आइस क्रीम डाले में आपको पंजूसी नहीं करना है, यह देखिए, यह मैंने पैकेट लिया है, तो आप भी एक ऐसा पैकेट ले सकते हूँ, यह देखिए, अब इस अब एड़ करेंगे ठंडा दूर्ट जो हमने शकर डाल के यह देखिए अब इसमें एड़ करेंगे फिर से सब्चा के बीच यह देखिए सिवाई जेली जेली एड़ कर देंगे यह देखिए हमारी जेली कितनी पर्फेक्ट बनी है आइस्क्रीन यह देखिए अब देखिए इस पर भी हम सेट कर देंगे थोड़े से ड्राइफूर ताके लुक बहुत अच्छा आए यह देखिए थोड़ा सा रूफ अफजा एड़ कर देंगे लुक के लिए यह देखिएगा यह देखिए हमारा फालुदा बनके रेड़ी हो गया है मेरी इस्टाल में अगर मेरी यह रेस्पी आपको अच्छी लगे तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें कमेंट करें द्वामे याद रखें आप भी ज़रूर बनाए और मुझे कमेंट कर कि बता है मेरी युर्ण